नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो भी बीए के छात्र हैं जिनका सब्जेक्ट हिस्ट्री है यानी इतिहास, और इनकी परीक्षा फी 2022 में होने वाली है, उनके लिए वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में टॉप लेवल के क्वेश्चन और आंसर इंक्लूडेड है, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी मददगार है। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिएगा। आपको इस वीडियो जो क्वेश्चन बताने वाला हूँ, कुछ क्वेश्चन आपको आने वाले एग्जाम में देखने को मिलेंगे, इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। सारे क्वेश्चन और आंसर मैं आप लोग को इस वीडियो में बताने वाला हूँ, ठीक है, हिस्ट्री से जुड़े जो भी हैं आज के इस वीडियो के। चलिए पहले देखते हैं आज की इस वीडियो का पहला क्वेश्चन कौन सा है और समझते हैं उसका आंसर क्या होगा, ठीक है। लिखा है कि दिल्ली सल्तनत की स्थापना से पतन तक कितने राजवंशों ने शासन किया। यहाँ पर थोड़ा टाइप करने में मिस हो गया है तो पतन हो गया, ठीक है, पतन होता है। पतन तक कितने राजवंशों ने शासन किया है? ऑप्शन आपको मिल जाएंगे चार राजवंशों ने, तीन राजवंशों ने, पांच राजवंशों ने, छह राजवंशों ने। तो दिल्ली के सल्तनत के स्थापना में पतन तक जो राजवंशों ने शासन किया है, ठीक है, वो किया है। सी नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पांच राजवंशों ने, ठीक है, राजवंशों ने स्थापना से पहले, ठीक है, इन्होंने शासन किया है। याद रखिएगा, सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा क्योंकि डेली क्लासेस चलती है तो नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिल्ली सल्तनत के पतन का क्या कारण था, यानी कि जो दिल्ली में सल्तनत था उसके जो पतन हो गया यानी कि गायब हो गया, उसके क्या कारण थे। चलिए समझते हैं। लिखा है ऑप्शन नंबर एक कि वंशों के, ठीक है, बरोबर परिवर्तन से राजनीति ठीक है, स्थिरता का बने रहना, वंशों के परिवर्तन से किसी वंश के प्रति पूर्ण भी, ठीक है, स्वामी भक्त के विकास का अभाव। सी नंबर है महान शासकों की नीतियों का अस्थायी रूप से लागू न हो पाना। उपयुक्त में से सभी सही हैं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा जो पतन के कारण जो हैं वो इनमें से तीनों हैं, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा वो डी हो जाएगा। ये तीनों कारण थे, इसलिए राइट आंसर हम सिलेक्ट करेंगे उपयुक्त में से सभी। याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है कि सल्तनत काल का पतन किस वर्ष माना जाता है, यानी किस वर्ष में सल्तनत काल का पतन हुआ था, वो कौन सा वर्ष था, कौन सी था, कौन सा सन था, ठीक है। ऑप्शन मिल जाएगा तेरह सौ अट्ठानबे में, चौदह सौ बारह में, पंद्रह सौ छब्बीस में, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें से जो राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन का वो हो जाएगा सी नंबर, यानी कि पंद्रह सौ छब्बीस में। याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तीन नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पंद्रह सौ छब्बीस, ठीक है, ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है यानी कि चार नंबर क्वेश्चन है कि सल्तनत काल में किस शासक का शासनकाल चरमोत्कर्ष पर पहुंचकर पतन के लक्षण दिखाई देने लगते हैं। तो ऑप्शन आपको मिल जाएंगे मोहम्मद बिन तुगलक के, फिरोज शाह तुगलक के, बहलोल लोधी के, ठीक है, नसीरुद्दीन महमूद के। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए नंबर, मोहम्मद बिन तुगलक के, ठीक है, दिखाई लगते हैं इनके पतन के लक्षण। ओके, याद रखिएगा, क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर का ए नंबर, मोहम्मद बिन तुगलक।
अगला क्वेश्चन है कि तुगलक वंश का अंतिम शासक कौन था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि तुगलक वंश का अंतिम शासक कौन था? ऑप्शन है फिरोज शाह तुगलक, नसीरुद्दीन महमूद तुगलक, ठीक है, अबजुक शाह और डी नंबर है नसीरुद्दीन मोहम्मद शाह। तो तुगलक वंश का जो अंतिम शासक था उसका जो नाम है वो है Nasiruddin Mahmud Tughlaq. Right answer B हो जाएगा, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि तुगलक वंश का कौन प्रसिद्ध शासक था जिसकी नीतियां सल्तनत के पतन में सर्वाधिक योगदान की उत्तरदायी, ठीक है, उत्तरदायी हैं। ऑप्शन मिल जाएगा मोहम्मद शाह तुगलक, फिरोज शाह तुगलक, नसीरुद्दीन महमूद तुगलक, अलाउद्दीन सिकंदर तुगलक। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा छह नंबर का वो हो जाएगा फिरोज शाह तुगलक, यानी कि बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा तुगलक वंश का कौन प्रसिद्ध शासक जिसकी नीतियां सल्तनत के पतन में, ठीक है, सल्तनत के पतन में सर्वाधिक योगदान की उत्तरदायी है। तो याद रखिएगा छह नंबर क्वेश्चन का right answer Firoz Shah B number. अगला क्वेश्चन है कि 1526 में, ठीक है, 1526 में बाबर के हाथों जब सल्तनत का पतन हुआ होता है तो उस समय किस वंश का शासन था? याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन एक है लोधी वंश का, सैयद वंश का, तुगलक वंश का, कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए नंबर, 1526 में जब बाबर के हाथों जब सल्तनत का पतन हुआ तो उस समय जो राज था वो लोधी वंश का था, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ए नंबर, ठीक है, ए नंबर सेलेक्ट करिएगा। बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि दिल्ली सल्तनत के पूर्ण पतन को किस युद्ध की पराजय को माना जाता है? ध्यान दीजिएगा, दिल्ली सल्तनत के पूर्ण पतन को किस युद्ध की पराजय को माना जाता है? ऑप्शन है पानीपत प्रथम युद्ध, पानीपत द्वितीय युद्ध, पानीपत का तृतीय युद्ध, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आठ नंबर जो क्वेश्चन है इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पानीपत का प्रथम युद्ध, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिल्ली सल्तनत के तन के पश्चात भारत में कौन-कौन सी क्षेत्रीय राज्यों का उदय हुआ? ध्यान दीजिएगा, दिल्ली सल्तनत के तन के पश्चात भारत में कौन-कौन से क्षेत्रीय राज्यों का उदय हुआ? ऑप्शन मिल जाएंगे गुजरात राज्य का, जौनपुर राज्य का, ठीक है, मलावा राज्य का, उपयुक्त में से सभी। तो जो नाइन नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, यानी कि इनमें से सभी राज्यों का, ठीक है, उदय हुआ है, इसलिए राइट आंसर हम सिलेक्ट करेंगे क्या? डी नंबर, उपयुक्त में से सभी, डी नंबर। अगला क्वेश्चन है कि मध्य एशिया का शासक तैमूर लंग ने भारत पर किस वर्ष आक्रमण किया एवं भारी तबाही मचाई? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, तो ऑप्शन मिल जाएगा तेरह सौ सत्तानबे में इन्होंने तबाही मचाई आक्रमण करके, और नेक्स्ट ऑप्शन आपको मिल जाएगा अट्ठारह सौ अट्ठानबे में, तेरह सौ निन्यानबे में, तेरह सौ छियानबे में। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, जो क्वेश्चन नंबर दस है, ठीक है, उसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, यानी कि अट्ठारह सौ अट्ठानबे में, याद रखिएगा बी नंबर। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, यानी कि फिर से देख लेते हैं दस नंबर जो क्वेश्चन है उसका राइट आंसर आप लोग सेलेक्ट कर लीजिएगा बी नंबर, यानी कि अट्ठारह सौ अट्ठानबे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तैमूर वंश के दिल्ली सल्तनत पर आक्रमण के समय कौन सा वंश शासन कर रहा था? तुगलक वंश, सैयद वंश, लोधी वंश, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, जो ग्यारह नंबर क्वेश्चन उसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, तुगलक वंश, याद रखिएगा तुगलक वंश। ओके, राइट आंसर सेलेक्ट करेंगे ए नंबर, तुगलक वंश। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तैमूर लंग ने दिल्ली सल्तनत पर आक्रमण के समय वहां के तुगलक वंश का नाम क्या था? ध्यान दीजिएगा, तैमूर लंग, ठीक है, लंग के दिल्ली सल्तनत पर आक्रमण के समय वहां के तुगलक वंश का क्या नाम था? गयासुद्दीन तुगलक द्वितीय, नसीरुद्दीन महमूद, ठीक है, अबू बकर तुगलक और नेक्स्ट है अलाउद्दीन सिकंदर तुगलक। तो बारह नंबर जो क्वेश्चन उसका तो राइट आंसर हो जाएगा, हो जाएगा नसीरुद्दीन महमूद, यानी कि बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। नसीरुद्दीन सदा उस समय के तुगलक वंश का नाम था, ठीक है, Nasiruddin, B number. Next question है कि तैमूर, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर टाइप करने में थोड़ा मिस हो गया है, तैमूर होना चाहिए था। लिखा तैमूर लंग ने भारत के वापस जाते हैं, ठीक है, वापस भारत से वापस जाते हैं अपने विजित, ठीक है, प्रदेश का शासन के लिए अपना प्रतिनिधित्व किसकी नियुक्त किया है? यानी कि क्वेश्चन टाइप करने में थोड़ा मिस हो गया है, थोड़ा समझने में आप लोग प्रॉब्लम होगी तो मैं आपको बता दे रहा हूँ। लिखा है कि तैमूर लंग ने भारत से वापस जाने के बाद अपने विजित प्रदेशों का शासन के लिए अपना प्रतिनिधित्व किसे नियुक्त करके गया था, ठीक है, किसको नियुक्त किया था? तो लिखा है विज खां, ठीक है, खिज खां को, मुबारक खां को, शाहरुख खां को, इनमें से कोई नहीं। तो तेरह नंबर जो क्वेश्चन है उसका जो राइट आंसर हो जाएगा, हो जाएगा खिज खां को देकर गया था, ठीक है, ध्यान दीजिएगा तेरह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा, खिज खां को देकर गया था, राइट आंसर सिलेक्ट हो गया खिज खां, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि दिल्ली सल्तनत के पतन के समय कौन सा क्षेत्रीय राज्य सर्वाधिक शक्तिशाली था? ऑप्शन मिल जाएगा जौनपुर राज्य, गुजरात, बंगाल और मलावा का राज्य। तो जो क्वेश्चन नंबर राइट आंसर है उस समय जो सर्वाधिक शक्तिशाली राज्य था उसका जो नाम है वो है जौनपुर का राज्य, इसलिए राइट आंसर सिलेक्ट करेंगे हम ए नंबर, याद रखिएगा, ठीक है, ए नंबर।
अगला क्वेश्चन है कि दिल्ली सल्तनत के पतन के समय उत्पन्न हुए स्वतंत्र जौनपुर राज्य का संस्थापक कौन था? इब्राहिम सरकी, मुबारक सरकी, ऑप्शन अगला है मलिक सरवर और हुसैन सरकी। तो इस ऑप्शन क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, यानी पंद्रह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, मलिक सरवर, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, मलिक सरवर उस समय, ठीक है, जौनपुर राज्य का संस्थापक था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि सल्तनत वंश के पतन के समय 1526 में क्षेत्रीय राज्य बंगाल का शासक कौन था? अलाउद्दीन हुसैन। और नेक्स्ट है नुसरत शाह, गयासुद्दीन महमूद और अलाउद्दीन फिरोज। तो जो सोलह नंबर क्वेश्चन है उसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी नंबर नुसरत शाह, याद रखिएगा नुसरत शाह। ओके, अगला क्वेश्चन है कि कश्मीर राज्य का महान शासक एवं कश्मीर का अकबर किसे कहा जाता था? ऑप्शन मिल जाएगा शमसुद्दीन सिकंदर, ठीक है, जैनुन आबादीन और कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। तो जो सत्रह नंबर क्वेश्चन उसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर, ठीक है, जैनुद्दीन आबादीन, ठीक है, आबादीन, इसलिए राइट आंसर सी हो जाएगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिल्ली सल्तनत के कमजोर शासक के समय मालवा के किस शासक ने स्वतंत्र राज्य, ध्यान दीजिएगा, स्वतंत्र राज्य की स्थापना की थी? दिलावर, ठीक है, दिलावर खां गौरी ने, युंग, ठीक है, युंग शाह ने, महमूद खिलजी प्रथम ने, गयास शाह ने। तो जो अठारह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा क्या? अठारह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, ठीक है, दिलावर खां गौरी ने, ठीक है, उस समय स्वतंत्र राज्य का स्थापना की थी। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को। और लिखा है कि दिल्ली सल्तनत के आर, ठीक है, आयोग उत्तराधिकारियों के समय गुजरात के किस शासक ने अपने पांच स्वतंत्र घोषित कर पृथक राज्य की स्थापना की थी? अहमद शाह ने, जफर खां या मुजफ्फर शाह ने, गयासुद्दीन मोहम्मद ने, अहमद शाह ने। तो जो उन्नीस नंबर क्वेश्चन है उसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा जफर खां, ठीक है, जफर खां, ठीक है, या मुजफ्फर शाह ने किया था, ठीक है, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, ठीक है। चलिए हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि दिल्ली सल्तनत के पतन के समय राजपुताना के प्रमुख राज्य कौन कौन थे? मेवाड़ राज्य था, मारवाड़ राज्य के थे, या फिर दोनों, या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो जो बीस नंबर क्वेश्चन उसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा सी। तो दोनों राज्य थे, ठीक है, मेवाड़ और मारवाड़, याद रखिएगा, B number right answer, C number right answer हो जाएगा इसका, ठीक है, बीस नंबर का सी नंबर राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है कि दिल्ली सल्तनत के पतन के समय 1526 में बाबर ने अपने संस्मरण, ठीक है, संस्मरण तुज़ुक-ए-बाबरी में किन हिंदू राज्यों का विवरण दिया? विजयनगर का, मेवाड़ राज्य का, दोनों ही नहीं, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो जो 21 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त में से दोनों, यानी कि विजयनगर और मेवाड़, ठीक है, इसलिए राइट आंसर सेलेक्ट करेंगे हम डी नंबर, याद रखिएगा, मेवाड़ और विजयनगर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पानीपत के प्रथम युद्ध के पश्चात, ठीक है, पानीपत के प्रथम युद्ध के पश्चात जब दिल्ली सल्तनत का पतन हुआ उस समय विजयनगर राज्य का शासक कौन था? ऑप्शन मिल जाएंगे कृष्णदेव राय, ठीक है, अच्युत देव, देवराय, देवराय द्वितीय। तो जो 22 नंबर यानी कि 22 नंबर क्वेश्चन उसका जो राइट आंसर हो जाएगा, पानीपत के प्रथम युद्ध के पश्चात जब दिल्ली का पतन पतन हुआ तो उस समय विजयनगर का जो राज्य का संस्थापक था वो वो थे कृष्णदेव राय, इसलिए राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा। तो दोस्तों हिस्ट्री से जुड़े टॉप लेवल के 22 क्वेश्चन बताए हैं, हालांकि और आने वाले वीडियो में और भी टॉप लेवल क्वेश्चन आपको मिलेंगे। फिलहाल ये क्वेश्चन रट लीजिएगा, थोड़े थोड़े करके मैं आपको बताऊंगा जिससे आप लोगों को आसानी से और सरलता से समझ में आ जाए। तो आंसर और क्वेश्चन आपको समझ में आए हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कोई कंफ्यूजन है, कोई सुझाव तो बेशक कमेंट करके पूछ सकते हैं। Telegram और जो WhatsApp Group का लिंक है वीडियो डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन हो जाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।